Hello student, welcome back to my channel Samrat academy. Student, मेरा नाम आकाश। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जितने बच्चे 2023 बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज मैं आप लोगों को भौतिक विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न कराने वाला हूं। पूरे किताब का जो भी आप लोगों का Physics का जितना चैप्टर, सभी चैप्टर से हमने मोस्ट important Question ले लिया है। इस बार हम लोग 20 में 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एकदम बिल्कुल करने वाले हैं और 50 में 50 नंबर के सब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बहुत सारा प्रश्न है, देखते हैं कितना प्रश्न आप कर लेते हो। ठीक है, पूरी प्रैक्टिस करनी है। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना है। पहला प्रश्न पढ़ता हूँ, मुझसे पहले ही आप लोगों को आंसर देना है। पहला प्रश्न यह है कि अवतल दर्पण के फोकस पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। कह रहा है कि आपका अगर अवतल दर्पण है और उसके आपने फोकस पे ही अगर वस्तु को आपने रख दिया है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? ऑप्शन ए वक्रता केंद्र पर, ऑप्शन बी दर्पण के पीछे, ऑप्शन सी अनंत पर, ऑप्शन डी ध्रुव पर। क्या होगा राइट आंसर, कमेंट करके बताइए। तो देखिए, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस पर अगर आप वस्तु को रख रहे हो तो उसका प्रतिबिंब हमेशा कहाँ बनेगा? अनंत पर। कहाँ बनेगा? अनंत पर। अगर फोकस पे रखते हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? अनंत पर। ठीक है, अगर अनंत पे रखते हो तो उसका प्रतिबिंब बनेगा फोकस पर। जस्ट उल्टा होता है, दोनों याद कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए बढ़ेंगे दूसरे प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर दूसरा, प्रश्न नंबर दूसरा मैं बड़ा कर देता हूँ। कह रहा है कि वायु के सापेक्ष माध्यम का अपवर्तनांक अधिकतम होता है। कह रहा है कि वायु के सापेक्ष किसका अपवर्तनांक अधिकतम होता है? ऑप्शन ए जल का, ऑप्शन बी हीरे का, ऑप्शन सी कांच का, ऑप्शन डी तारपीन के तेल का। बताइए क्या होगा राइट आंसर। तो देखिए, वायु के सापेक्ष माध्यम का अपवर्तनांक अधिकतम होता है हीरे का, क्योंकि हीरे का अपवर्तनांक सबसे अधिकतम होता है, सबसे, चाहे वो तारपीन का तेल हो, चाहे वो कांच हो, चाहे जल हो, चाहे वायु हो, सबसे अधिक किसका होता है? हीरे का होता है। मतलब ऑप्शन बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तीसरे की तरफ। देखिए प्रश्न नंबर तीसरा क्या है, कह रहा है कि समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। ऑप्शन ए शून्य, ऑप्शन बी अनंत, ऑप्शन सी पच्चीस सेंटीमीटर, ऑप्शन डी माइनस पच्चीस सेंटीमीटर। बताइए। तो देखिए समतल दर्पण, समतल दर्पण मतलब कि जिसमें हम लोग अपना चेहरा देखते हैं वो समतल दर्पण कहलाता है। उसकी फोकस दूरी कितनी होगी? तो उसकी फोकस दूरी अनंत होती है। कितनी? अनंत। ठीक है, अनंत होती है, क्योंकि हम समतल दर्पण में सूर्य के, सूर्य का भी प्रतिबिंब देख सकते हैं, चंद्रमा का भी प्रतिबिंब देख सकते हैं। तो भाई फोकस दूरी उसकी बड़ी हुई ना बहुत, अनंत हो जाएगी। ठीक है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे प्रश्न नंबर फोर की तरफ। प्रश्न नंबर फोर है, निर्वात में प्रकाश की चाल होती है। निर्वात में, बिल्कुल निर्वात मतलब खाली, ठीक है, उसमें प्रकाश की चाल कितनी होती है? तीन गुणे दस पे पावर सात मीटर पर सेकेंड, दो गुणे दस पे पावर आठ मीटर पर सेकेंड, कि ऑप्शन सी यहाँ पे है तीन गुणे दस पे पावर आठ मीटर पर सेकेंड, ऑप्शन डी हो जाएगा तीन गुणे दस पे पावर दस मीटर पर सेकेंड। बताइए क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर फोर का? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तीन गुणे दस पे पावर आठ मीटर पर सेकेंड। निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तीन गुणे दस पे पावर आठ मीटर पर सेकेंड। याद रखिएगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर पाँचवा। देखिए प्रश्न नंबर पाँचवा यह है कि किसी वस्तु का आभासी सीधा और बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को उत्तल लेंस के सामने रखते हैं। कह रहा कि अगर किसी वस्तु का आभासी प्रतिबिंब चाहिए, सीधा प्रतिबिंब चाहिए और बड़ा प्रतिबिंब चाहिए तो हम उत्तल लेंस के सामने वस्तु को कहाँ पे रखेंगे? ऑप्शन ए लेंस के मुख्य फोकस पर, ऑप्शन बी फोकस दूरी के दुगने वस्तु पर, ऑप्शन सी अनंत पर, ऑप्शन डी लेंस के प्रकाशिक केंद्र और प्रथम मुख्य फोकस के बीच। बताइए, सोच समझ के दीजिएगा, इसका जवाब बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, प्रश्न नंबर पाँचवा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि लेंस के प्रकाशिक केंद्र और प्रथम मुख्य फोकस के बीच अगर वस्तु को आप रखते हो तो वस्तु का जो प्रतिबिंब प्राप्त होगा वो आभासी बनेगा, सीधा बनेगा और बड़ा प्रतिबिंब देखने को आपको मिलेगा। मतलब ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर सिक्स। प्रश्न नंबर सिक्स है कि सामान्य स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु होता है। कह रहा कि अगर आपका आँख बिल्कुल स्वस्थ है तो वो आपका दूर बिंदु कहाँ तक हो सकता है? ऑप्शन है पच्चीस सेंटीमीटर, ऑप्शन बी पचास सेंटीमीटर, ऑप्शन सी सौ सेंटीमीटर, ऑप्शन डी अनंत पर। तो देखिए अगर आपकी आंखें अच्छी हैं, बिल्कुल स्वस्थ हैं, तो इसकी फोकस दूरी जो होगी दूर बिंदु अनंत पर होगी। क्योंकि देखिए हम लोग अपने आँख से चंद्रमा को भी देखते हैं, सूर्य को भी देखते हैं, तो हमारे यहाँ से लेकर चंद्रमा और सूर्य की दूरी कितनी है? बहुत अनंत है ना। तो बिल्कुल सामान्य स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु अगर पूछे तो अनंत होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सेवन की तरफ। देखिए प्रश्न नंबर सेवन क्या बोल रहा है कि प्रिज्म से श्वेत प्रकाश की किरणें गुजरने पर सबसे अधिक विचलन होता है। कह रहा है कि अगर प्रिज्म से अगर श्वेत की प्रकाश किरण गुजर रही है तो सबसे अधिक विचलन किन किस रंग का होता है? ऑप्शन है बैंगनी रंग का, ऑप्शन बी हरे रंग का, ऑप्शन सी पीले रंग का, ऑप्शन डी लाल रंग का। बताइए क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर सातवें का। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों इसका राइट आंसर हो जाएगा बैंगनी रंग का। याद रखिएगा जब प्रिज्म से श्वेत प्रकाश किरण जाती है सबसे ज़्यादा विचलन बैंगनी रंग का होता है और सबसे कम जो होता है लाल रंग का होता है, सबसे कम लाल, सबसे अधिक बैंगनी रंग, दोनों याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर आठवां। प्रश्न नंबर आठवां क्या है कि प्रकाश का वेग निम्न में से किस माध्यम में सबसे अधिक होगा? ऑप्शन ए वायु, ऑप्शन बी जल, ऑप्शन सी कांच, ऑप्शन डी निर्वात। अभी हमने इस प्रश्न का उत्तर अभी पहले ही इस, इस प्रकार के प्रश्न आया था, ठीक है, कि सबसे अधिक प्रकाश का वेग किस माध्यम में होगा, तो होगा भैया निर्वात में। अभी हमने देखा निर्वात में कितना था, तीन गुणे दस पे पावर आठ मीटर पर सेकेंड, ठीक है, इतना था निर्वात में प्रकाश की चाल, ठीक है। तो आई होप क्लियर हो गया होगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ठीक है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर नाइन। देखिए प्रश्न नंबर नाइन यह है कि चंद्रमा से देखने पर आकाश दिखाई देता है। अगर आप चंद्रमा पे हो, ठीक है, आकाश को देख रहे हो तो आकाश का रंग कैसा दिखेगा? ऑप्शन ए बैगनी, ऑप्शन बी नीला, ऑप्शन सी काला, ऑप्शन डी सफ़ेद। देखिए चंद्रमा से देखने पर जो आकाश का रंग होता है ना, वो काला दिखता है। कैसा है? काला दिखाई पड़ता है। मतलब क्वेश्चन नंबर नाइन का सी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत प्यारा प्रश्न था। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर दसवें की तरफ। देखिए प्रश्न नंबर दसवां है कि विद्युत आवेश का मात्रक है। Option A joule, option B coulomb, option C volt, option D ampere. बहुत प्यारा प्रश्न है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। विद्युत आवेश की बात कर रहा है ना, तो आवेश की बात कर रहा है तो उसका मात्रक क्या होता है? कूलाम होता है, सिंपल। ऑप्शन बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। देखिए प्रश्न नंबर ग्यारह, प्रश्न नंबर ग्यारह यह है कि विद्युत धारा का मापन किया जाता है। मतलब विद्युत धारा का मापन किससे किया जाता है, किससे नापते हैं विद्युत धारा को? ऑप्शन ए वोल्ट मीटर से, ऑप्शन बी अमीटर से, ऑप्शन सी गैल्वेनोमीटर से, ऑप्शन डी ऊर्जा मीटर से। बताइए, बहुत प्यारा प्रश्न है प्रश्न नंबर ग्यारह। देखिए विद्युत धारा का मापन किया जाता है अमीटर से। किससे? अमीटर से विद्युत धारा को, ठीक है। यहीं विभवांतर अगर पूछ देता तो वोल्ट मीटर हो जाता, ठीक है। विभवांतर वोल्ट मीटर और विद्युत धारा अमीटर, दोनों याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर बारह। देखिए प्रश्न नंबर बारह यह है कि विद्युत शक्ति का मात्रक होता है, पावर की बात कर रहा है कि अगर विद्युत पावर का मात्रक क्या होता है। Option A volt, option B watt, option C ampere, option D ohm. बताइए राइट आंसर क्या होगा। देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थी विद्युत शक्ति की बात कर रहा है, ठीक है। तो विद्युत शक्ति का मात्रक क्या होता है, जैसे वोल्ट है यहाँ पे, तो देखिए वोल्ट किसका मात्रक होता है, विभवांतर का, ठीक है। और वाट किसका होता है, शक्ति का, ठीक है। और एम्पियर किसका होता है, तो धारा का, ठीक है, धारा नापते हैं एम्पियर में। और ओम किसका होता है, प्रतिरोध का। तो हमने चारों बता दिया, लेकिन हालांकि हमसे पूछा है कि विद्युत शक्ति का, तो शक्ति का होता है वाट, ठीक है। ऑप्शन बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वाट। हमने चारों को बता दिया था कि अभी आप लोगों को पूरा का पूरा याद हो जाए, ठीक है। बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तेरह की तरफ। देखिए प्रश्न नंबर तेरह क्या है, बहुत प्यारा प्रश्न है कि ओम के नियम के अनुसार विभवांतर V और धारा I के बीच ग्राफ बनेगा, ठीक है। उन्होंने जो ग्राफ बनाया था V और I का, तो ग्राफ कैसा बनेगा? ऑप्शन ए सरल रेखा, और ऑप्शन बी यहाँ दिखा देता हूँ वृत्त, ऑप्शन सी अर्धवृत्त, ऑप्शन डी लगातार दिशा बदलती रेखा। तो सबको मालूम होना चाहिए कि ओम के नियम के अनुसार जो ग्राफ वी और आई का बना था बिल्कुल एक सीधी रेखा बना था, एक सरल रेखा बना था, मतलब ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की। तो देखिए यह प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से इसकी मैं ट्रिक बता रहा हूँ, उस ट्रिक को याद कर लेना आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न यह है कि प्रतिरोध आर के किसी तार के टुकड़े को पाँच बराबर भागों में काटा जाता है, इन टुकड़ों को फिर पार्श्व क्रम में संयोजित कर दिया जाता है, पार्श्व क्रम मतलब समांतर क्रम में, ठीक है। यदि संयोजन का तुल्य प्रतिरोध आर डैश दिया है, तुल्य प्रतिरोध आर डैश दिया है और पूछ रहा है कि आर बटे आर डैश का अनुपात कितना होगा। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा इसका सिंपल ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, उसी को आप लोगों को फॉलो करना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पच्चीस, ठीक है। देखिए कैसे, अगर पाँच टुकड़ों में बांटने के लिए बोलेगा सिर्फ पाँच टुकड़ा, तो पाँच को आपको सिर्फ वर्ग कर देना है, लेकिन अनुपात यह होना चाहिए आप लोगों का आर बटे आर डैश होना चाहिए, ठीक है। तो पाँच का वर्ग कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। हालांकि इसका मेथड होता लगाने का मैं बता दूंगा, लेकिन बहुविकल्पीय प्रश्न बता रहा हूँ आप लोगों को याद करने का ट्रिक कि अगर आर बटे आर डैश देगा तो पाँच टुकड़ा किया ना पाँच का वर्ग कर दो, अगर यही अनुपात चेंज कर देगा आर डैश बटे आर नीचे कर देगा तो ये हो जाएगा आप लोगों का एक बटे के पच्चीस, ये हो जाएगा एक बटे के पच्चीस। लेकिन हालांकि हमको अनुपात कौन सा दिया है तो आर बटे के आर डैश, तो हम लोग क्या मारेंगे पाँच का वर्ग कर देंगे, ये हो जाएगा पच्चीस, सिंपल ऑप्शन डी। तो ये आप लोगों को मेन याद होना चाहिए कि आर बटे आर डैश पूछा है कि आर डैश बटे आर पूछा है, ठीक है, दोनों याद रखिएगा। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर पंद्रह। देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह क्या है कि ओम के नियम का सूत्र होता है, तो ओम का नियम तो सबको मालूम होना चाहिए। ऑप्शन ए आई बराबर वी इंटू आर, के ऑप्शन बी वी आर बराबर V into I, option C V बराबर आई आर, के ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बताइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा। मेरे प्यारे विद्यार्थियों सबको मालूम है कि वी बराबर आई आर होता है, वी बराबर आई इंटू आर होता है ओम का नियम, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर बढ़ेंगे सोलह की तरफ। देखिए प्रश्न नंबर सोलह क्या है, एक अश्व शक्ति बराबर होता है, एक अश्व शक्ति बराबर कितना होता है? ऑप्शन ए सात सौ छब्बीस वाट, ऑप्शन बी सात सौ छत्तीस वाट, ऑप्शन सी सात सौ छियालीस वाट, ऑप्शन डी सात सौ छप्पन वाट। बताइए क्या होगा राइट आंसर। बहुत प्यारा प्रश्न है, हर साल एग्जाम में आता है। तो एक अश्व शक्ति बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट, कितना है सात सौ छियालीस वाट, मतलब ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर सत्रह में दिखाता हूँ आप लोगों को, ठीक है। प्रश्न नंबर सत्रह है कि प्रतिरोध का मात्रक होता है, सिंपल है, ऑप्शन ए ओम होगा कि ऑप्शन बी ओम प्रति मीटर, कि ऑप्शन सी ओम मीटर। एक ऑप्शन और है मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को, जैसे मीटर प्रति ओम है। तो सिंपल आप लोगों को बताइए कि ओम का मात्रक क्या होता है, तो कोई भी बता देगा, सिंपल हर एक बच्चा बता देगा कि ओम का जो और प्रतिरोध का मात्रक जो होता है वो होता है ओम, ठीक है। तो प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है ओम, सत्रह का ये जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर मैं आपको दिखाता हूँ अठारहवां, बताइए। प्रश्न नंबर अठारह है कि चुंबकीय बल रेखाएं, देखिए चुंबकीय बल रेखाएं क्या हैं? ऑप्शन ए सदैव समांतर होती हैं, ऑप्शन बी एक बिंदु पर मिलती हैं, ऑप्शन सी एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं, ऑप्शन डी परस्पर काटती हैं। ठीक है, तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, सोच समझ के दीजिएगा, प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चुंबकीय बल रेखाएं, तो देखिए चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं। ऑप्शन सी जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, जो चुंबकीय बल रेखाएं होती हैं वो एक दूसरे को कभी नहीं काटती, वो ऐसे निकलती हैं, ऐसे जाती हैं, फिर ऐसे निकलती हैं, ऐसे जाती हैं, ऐसे निकलती हैं, ऐसे जाती हैं, मतलब एक दूसरे को कभी काटती नहीं है। ठीक है, तो ऑप्शन सी याद रखिएगा। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर उन्नीस। प्रश्न नंबर उन्नीस है कि विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है, विद्युत धारा कौन उत्पन्न करता है? ऑप्शन ए जनित्र, option B galvanometer, option C ammeter, option D motor. तो विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति पूछा है, ठीक है, सोच समझ के जवाब दीजिएगा। तो युक्ति पूछा है तो हो जाएगा जनित्र, क्योंकि विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति जनित्र रहती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर बीस। प्रश्न नंबर बीसवां देखिए क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दिखाता हूँ आप लोगों को। डायनामो उत्पन्न करता है, या प्रश्न कभी-कभी ऐसे पूछता है कि विद्युत जनित्र में रूपांतरण होता है, तो डायनामो उत्पन्न करता है या विद्युत जनित्र में रूपांतरण होता है। ऑप्शन ए रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ऑप्शन बी ध्वनि ऊर्जा को चुंबकीय ऊर्जा में, ऑप्शन सी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ऑप्शन डी यांत्रिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में। बताइए जो विद्युत जनित्र होता है, ठीक है, वो रूपांतरण होता है, उसमें किसका रूपांतरण होता है पूछ रहा है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी देखिए विद्युत जनित्र में ना यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है विद्युत जनित्र में। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर में दिखाता हूँ आप लोगों को ट्वेंटी वन। देखिए प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन है कि प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने के नियम। अगर हमें प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करनी है तो हम कौन सा नियम लगाएंगे? ऑप्शन ए फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, ऑप्शन बी फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, ऑप्शन सी ओम का नियम, कि ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बताइए कि उस नंबर ट्वेंटी वन का राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए हमें निकालना है प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने के लिए हम कौन सा नियम यहाँ पे यूज़ करेंगे, तो ऑप्शन नंबर ए फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम प्रयोग करेंगे। ठीक है, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम ज्ञात करेंगे, इससे हम लोग विद्युत धारा की दिशा ज्ञात कर लेंगे। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की तरफ और प्रश्न नंबर बाईस की तरफ। देखिए प्रश्न नंबर बाईस बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हर साल आता है यह प्रश्न है कि अगर बी ए और यहाँ पे फाई क्रमशः चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, मतलब बी जो है वो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता दर्शाता है, क्षेत्रफल आपका ए दर्शाता है और फ्लक्स के संकेत मतलब कि फाई, ठीक है, इनके बीच कौन सा संबंध बनता है? ऑप्शन है फाइव बराबर B into A, option B B बराबर phi into A, option C A बराबर B into phi, option D A B phi, तीनों को गुणनफल एक के बराबर होगा। बताइए कि क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर क्या होगा, कौन सा फार्मूला बनता है। मेरे प्यारे विद्यार्थी सबको मालूम है कि पहला बनता है, ठीक है, फाई बराबर क्या बनता है, बी इंटू के ए, मतलब कि चुंबकीय फ्लक्स के बारे में बात करें तो उसके अगर क्षेत्रफल और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता गुणा कर देंगे तो हमारा निकल जाएगा, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तेईस। देखिए उसी प्रकार का प्रश्न था, चेंज हो गया प्रश्न, ध्यान देखिए चेंज हो गया प्रश्न बिल्कुल। बोला है कि प्रतिरोध आर के किसी तार के टुकड़े को चार बराबर भागों में काटा जाता है, इन टुकड़ों को फिर समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। यदि तुल्य प्रतिरोध आर डैश है तो आर डैश बटे आर अनुपात होगा। देखिए अनुपात चेंज हो गया, उस वाले में था आर बटे के आर डैश था, तो हम लोग क्या करते थे वहाँ पे कि सिर्फ पाँच का वर्ग करके पच्चीस हम लोग आंसर दे देते थे। कब? जब वो समांतर क्रम में जोड़ता था। लेकिन यहाँ पे चेंज कर दिया है, इसमें आर डैश को ऊपर कर दिया है और आर को नीचे कर दिया है। तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे कि हम लोग भी जैसे यहाँ पे चार टुकड़ा किया ना तो चार का वर्ग कर देंगे तो चार का वर्ग हो जाएगा सोलह, लेकिन इसको भी उल्टा कर देंगे तो हो जाएगा एक बटे के सोलह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक बटे के सोलह। अगर यही अनुपात हमसे पूछता कि आर बटे आर डैश अगर पूछा होता तो हम डायरेक्ट इसका आंसर सोलह मारते हैं, ठीक है, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट, इससे क्वेश्चन तो बनना तय है, ठीक है, यहाँ से कंसेप्ट क्लियर कर लीजिएगा आप लोग। चलिए प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर, प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर है, ताप बढ़ाने पर किसी चालक का विद्युत प्रतिरोध, ठीक है, अगर ताप आप बढ़ा देते हो तो प्रतिरोध पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। ऑप्शन ए अपरिवर्तित रहता है, ऑप्शन बी बढ़ता है, ऑप्शन सी घटता है, ऑप्शन डी कभी बढ़ता है कभी घटता है। देखिए क्या होता है कि ताप अगर आपने बढ़ा दिया है तो प्रतिरोध जो है वो भी बढ़ जाता है, मतलब ऑप्शन बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध भी बढ़ता है। चलिए बात करते हैं प्रश्न ट्वेंटी फाइव। प्रश्न ट्वेंटी फाइव है, बिजली के बल्ब में फिलामेंट होता है। जो बिजली का बल्ब आप देखते हो, जो फिलामेंट तार बना होता है वो किस तार का बना होता है? ऑप्शन ए टंगस्टन का, ऑप्शन बी लोहे का, ऑप्शन सी तांबे का, ऑप्शन डी पीतल का। बताइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए बिजली के बल्ब में फिलामेंट जो होता है ना वो टंगस्टन का बना होता है। किसका? टंगस्टन का बना होता है, याद रखिएगा। अगर बात करें अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर ट्वेंटी सिक्स। देखिए प्रश्न ट्वेंटी सिक्स है कि निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए चश्मे में प्रयुक्त करना चाहिए, मतलब क्या करना चाहिए, किस लेंस का प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी आंखों में निकट दृष्टि दोष है तो। ऑप्शन में पढ़ता हूँ, उत्तल लेंस, ऑप्शन बी अवतल लेंस, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी अवतल दर्पण। तो देखिए अगर आपकी आंखों में निकट दृष्टि दोष है, यहाँ पर बोला है निकट दृष्टि दोष है, तो उसके निवारण के लिए कौन सा लेंस प्रयोग करेंगे। तो पहली बात तो आप ये चीज़ नोटिस कीजिए कि दो ऑप्शन तो कभी ज़िंदगी में नहीं होगा, दर्पण, क्योंकि आपकी आंखों में लेंस लगता है ना कि दर्पण, तो ये तो दोनों होगा नहीं, इन्हीं दोनों में से कोई होगा। तो हालांकि निकट दृष्टि दोष है इसलिए अवतल लेंस हो जाएगा, दूर दृष्टि दोष रहता तो उत्तल लेंस हो जाता, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, मतलब ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन बी जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। देखिए प्रश्न नंबर यहाँ पे सत्ताईस, प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। ऑप्शन ए लाल रंग के लिए, ऑप्शन बी पीले रंग के लिए, ऑप्शन सी हरे रंग के लिए, ऑप्शन डी नीले रंग के लिए। बताइए प्रश्न नंबर ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर क्या होगा। तो प्रकाश का परिकिरण जो कि आगे ही मैंने बता दिया था कि प्रकाश का परिकिरण सबसे अगर कम होता है तो लाल रंग के लिए होता है, ठीक है, और सबसे अधिक अगर होता है तो बैंगनी रंग के लिए होता है, ठीक है। तो क्लियर हो गया आप लोगों को ट्वेंटी सेवन का ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कह रहा है कि दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब बनता है। अगर आपकी आंखों में दूरदृष्टि दोष है तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? ऑप्शन ए रेटिना पर, ऑप्शन बी रेटिना के पीछे, ऑप्शन सी रेटिना के आगे, ऑप्शन डी नेत्र लेंस पर। बताइए ट्वेंटी एट का राइट आंसर क्या होगा। देखिए दूर दृष्टि दोष के कारण जो प्रतिबिंब बनता है वो रेटिना के पीछे बनता है, ठीक है, ऑप्शन बी। अगर निकट दृष्टि दोष रहता तो उस समय रेटिना के आगे बनता, लेकिन दूर दृष्टि दोष है तो रेटिना के पीछे बनेगा, मतलब रेटिना से दूर बनेगा, मतलब पीछे बनेगा। और निकट दृष्टि दोष रहता तो रेटिना के आगे बनता है, ठीक है। ये दोनों प्रश्न याद होने चाहिए आपको। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन जो कि हर बार आता है, इस बार भी आएगा, तो ये तो नॉर्मल है, आप लोग बता ही दोगे कि एक गोलीय दर्पण की फोकस दूरी अगर स्मॉल एफ है और वक्रता त्रिज्या कैपिटल आर, तो इसमें कौन सा संबंध होता है बताइए। एफ और आर में कौन सा संबंध? ऑप्शन ए आर बराबर एफ बट्टी टू, ऑप्शन बी आर बराबर to F, option C R बराबर एफ, ऑप्शन डी आर बराबर फोर एफ। बताइए। तो सबको मालूम है कि ऑप्शन बी ही होगा, क्योंकि आर बराबर होता है टू एफ। यहाँ से अगर एफ निकालें तो एफ बराबर आर बाई टू भी हो जाएगा, ठीक है। तो यही दो होते हैं, ठीक है। मेन आप लोगों का आर बराबर टू एफ होता है। हालांकि ये दिया, कभी कभी ऑप्शन में ये भी दे देता है, इसको ना देकर इसको दे देगा, तो दोनों याद रहेगा तो आप लोग कर लोगे आराम से, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। और देखिए ये लास्ट प्रश्न मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, तीसवां, कि एक गोलीय दर्पण की अगर वक्रता त्रिज्या अगर तीस सेंटीमीटर है, मतलब आर का वैल्यू आपको तीस सेंटीमीटर उसी फार्मूला पे लगेगा जो कि अभी फार्मूला हमने डिस्कस किया है। तो फोकस दूरी पूछ रहा है एफ, तो एफ बराबर फार्मूला भी हमने निकाला था, एफ बराबर आर बाई टू होता है, तो आर है आपका तीस, तीस का आधा कर दो तो हो जाएगा आपका पंद्रह, मतलब ऑप्शन बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बिना सोचे समझे, ठीक है। तो फार्मूला मालूम है तो सब कुछ कर डालोगे, ठीक है। तो जैसा कि आपने देखा कि तीस हमने important Question कराया, तीस में से कितना क्वेश्चन आपने किया है जरूर ईमानदारी से कमेंट करके बताइए, क्योंकि इस बार तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कराई जा रही है हमारे चैनल पे। तो चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लेना है, साथ ही साथ वीडियो को शेयर भी करना है आप लोगों को, बहुत लोगों के पास, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।